Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Environment के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा छठा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम February महीने के Environment के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ है इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot onlyias dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot onlyias dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot onlyias dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर Info@onlyias.com पे हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
छह देश, इन छह देशों के नाम हैं, मतलब चाइना का कुछ हिस्सा आता है, पूरा नहीं, म्यांमार, लाओ पीडीआर, लाओस कह सकते हैं आप इसे, थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम। ये बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, मतलब रिच बायोडाइवर्सिटी वाला रीजन है जहां पे आपको टाइगर्स, एशियन एलिफेंट्स, साओला और थाउजेंड्स ऑफ अदर स्पीसीज मिल जाएंगी। साओला के बारे में आपको बताना चाहूंगा। साओला एक बहुत ही एक्सट्रीमली रेयर एनिमल है जिसे कई बार एशियन यूनिकॉर्न या फिर स्पिंडल हॉर्न कहा जाता है। ये कुछ ऐसा दिखता है, देखिए इस इमेज में यहाँ पर देखिए, ये कुछ ऐसा दिखता है। ये region rice bowl of Asia के नाम से पुकारा जाता है। मेकोंग रिवर की वजह से यहाँ पे राइस का प्रोडक्शन काफी बढ़िया होता है। देखिए अभी उन्होंने 224 न्यू स्पीसीज की लिस्ट बनाई जिसमें मेकोंग रीजन से केवल एक स्पीसीज का नाम लिया गया, that is Popa langur. Popa langur जो हिल साइट्स हैं एक्सटिंक्ट माउंट पोपा वोल्केनो के म्यांमार में, उसके आसपास देखे जाते हैं। इस लंगूर को घोस्टली मंकी भी कहा जाता है क्योंकि ये बंदर देखकर आपको प्राइमा फेसिया डरावना लग सकता है। व्हाइट व्हाइट बाल, ब्राउन कलर, फर्दर आंखों के सामने एक काले रंग का सर्किल, अंधेरे में देखकर हो सकता है आप डर जाएं। खैर ये एक जीव है और डरने की बात नहीं है, लेकिन फिर भी इसे घोस्टली मंकी कहा जाता है। आईयूसीएन रेड लिस्ट में इन्हें क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल खिजादिया बर्ड सेंचुरी और बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में है। इन दोनों ही सेंचुरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे के मौके पर रामसर साइट में India की इंक्लूड कर लिया गया है और इनके इंक्लूजन के बाद भारत में जो रामसर साइट के नंबर्स हैं वो 49 हो गए हैं। इसी दौरान national wetland decadal change atlas भी लॉन्च किया गया। एटलस में बहुत ही डिटेल जानकारी होती है जिस भी चीज़ का वो एटलस हो। सबसे पहले खिजादिया बर्ड सेंचुरी की बात करते हैं। ये बर्ड सेंचुरी लोकेटेड है गुजरात में। I repeat, ये लोकेटेड है गुजरात में। फ्रेश वाटर वेटलैंड है जो कि गल्फ ऑफ कच्छ के नज़दीक में है। इसे 1920 में जब एक बंद यानी कि एक बांध बनाया गया था, डाइक, जो उस समय के प्रिंसली स्टेट जो हुआ करता था नवानगर, वहां के शासक के द्वारा बनवाया गया था ताकि जो साल्ट वाटर एंटर कर जाता है लोगों के खेतों में उसे रोका जा सके और लोगों की खेती बर्बाद ना हो। तो उसी बंद यानी कि बांध के आसपास उसे एक बेस बनाकर जो बारिश का पानी है या फिर और जो फ्रेश वाटर है वो भी इकट्ठा होने लगा और इस लिहाज से ये खिजादिया बर्ड सेंचुरी एग्जिस्टेंस में आ गई। जो सेंचुरी है वो मरीन नेशनल पार्क जामनगर का हिस्सा भी है, जो कि भारत का पहला नेशनल पार्क बन गया था और ये सेंट्रल एशियन फ्लाईवे का भी पार्ट है। यहाँ पर हमें पल्लास फिश ईगल और Indian skimmer, further vulnerable common pochard भी मिल जाते हैं। हमारा नेक्स्ट पार्ट जो है इसी आर्टिकल का वो बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में है। ये largest natural flood plain wetland है India का, जो कि उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। नॉन टाइडल है, नॉन फॉरेस्टेड मास लैंड है। देखिए मास लैंड में बेसिकली आपको ग्रासेस मिलती हैं, इस टाइप का ये वेटलैंड होता है, ठीक है। 1980 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। 1972 का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके आधार पर। इसे बाद में इको सेंसिटिव जोन भी डिक्लेयर किया गया था ताकि इसे प्रोटेक्ट किया जा सके। इसकी बाउंड्री से एक किलोमीटर आगे तक का एरिया इको सेंसिटिव जोन में आता था। यहाँ पर हमें जो स्टेट का स्टेट बर्ड है सारस, उसका नेचुरल हैबिटेट भी मिलता है। फर्दर 25 और स्पीसीज मिल जाती हैं सेंट्रल एशियन फ्लाईवे से गुजरने वाले माइग्रेटरी बर्ड्स की। Egyptian vulture, greater spotted eagle, ये सब भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। National wetland decadal change atlas की बात करें तो इस एटलस के माध्यम से हम ये देखते हैं कि डिकेडल चेंज 10 सालों में क्या बदलाव आया वेटलैंड में। इसे स्पेस एप्लीकेशन सेंटर जो अहमदाबाद में है वो प्रिपेयर करता है। फॉर द फर्स्ट टाइम इसे प्रिपेयर किया गया था 2011 में और अब 10 साल के बाद फिर से हम इसे प्रिपेयर करके देख रहे हैं कि भारत में वेटलैंड की स्थिति में क्या बदलाव आया है। मैं आपको बता दूं कि पिछले कुछ सालों में भारत ने अपने वन थर्ड वेटलैंड्स खो दिए हैं, जो कि काफी दुख की बात है। इस एटलस का इस्तेमाल ज़्यादातर राज्य सरकारें वेटलैंड के प्रोग्रेस को या प्लानिंग को तैयार करने में करते हैं। 2015 में देखिए एक प्रश्न आया था कि अगर किसी वेटलैंड को जो कि इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का हो उसे मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में डाल दिया जाए, इसका क्या मतलब है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। मैं इसका जवाब बता दूं या ना बताऊं? चलिए नहीं बताता हूं, आप इसका जवाब बताइएगा। इन चारों ऑप्शंस को पॉज करके पढ़िए और इस क्वेश्चन का जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है, जरूर से दीजिएगा। National adaptation fund for climate change. देखिए एडाप्टेशन का मतलब क्लाइमेट चेंज को लेकर ये होता है कि जो बदलती हुई परिस्थितियां हैं उनके हिसाब से हम खुद में बदलाव कर लें ताकि क्लाइमेट चेंज में अगर बदलाव हो रहा है तो उसका हमारे ऊपर जो नुकसान है वो कम से कम हो। तो हम कई सारे इनिशिएटिव्स लेते हैं ताकि बदलते हुए क्लाइमेट को लेकर खुद को ढाल सकें। अभी हाल ही में लोकसभा में ये इन्फॉर्म किया गया कि N A F double C यानी कि national adaptation fund for climate change के तहत अभी तक 30 प्रोजेक्ट सैंक्शन किए जा चुके हैं 27 स्टेट्स एंड यूटीज में। इन प्रोजेक्ट्स के तहत लोगों को इस तरीके से ट्रेन किया जा रहा है या फाइनेंसिंग करी जा रही है ताकि वो बदलते हुए क्लाइमेट को लेकर खुद को तैयार करें। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम का मतलब ये है कि सारा पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट ही देगी और इस स्कीम को सेटअप किया गया था 2015-16 में। इसका उद्देश्य यही है कि क्लाइमेट चेंज को लेकर जो एडाप्टेशन है उसकी कॉस्ट को हम मीट कर सकें। स्टेट्स और यूटीज जो India में हैं, जो वल्नरेबल हैं क्लाइमेट चेंज को लेकर, उसके एडवर्स इफेक्ट को उन्हें कम से कम फेस करना पड़े। इसके इंप्लीमेंटेशन को लेकर देखिए प्रोजेक्ट मोड पर इसमें अभी तक 30 प्रोजेक्ट सैंक्शन किए गए हैं। इसे इंप्लीमेंट करने वाली जो एजेंसी है यानी कि N I E, national implementing agency, वो है NABARD, national bank for agriculture and rural development. जो प्रोजेक्ट है वो agriculture, animal husbandry, water, forestry, tourism, इन सभी सेक्टर्स में रिलेटेड है। जो एन एफ डबल सी है ये केरला, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में इंप्लीमेंट किया गया है कोस्टल एरियाज से रिलेटेड एक्टिविटीज के लिए। मतलब बाकी राज्यों में भी है, बट इन राज्यों में कोस्टल एरियाज को लेकर ये एडाप्टेशन का जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया गया और उसे इंप्लीमेंट किया गया। इसका जो फ्रेमवर्क है वो कैसा है, देखिए फंड जो है वो कुछ इस तरीके से अलोकेट किया जा रहा है ताकि क्लाइमेट चेंज के जो एडवर्स इफेक्ट हैं उनके रिस्क को रिड्यूस किया जा सके, हम multi sectoral, cross sectoral benefits को अवेल कर सकें, वाटर और फूड सिक्योरिटी को इंश्योर किया जा सके, human development, poverty alleviation, livelihood security, इन सभी चीज़ों को बढ़ाया जा सके। फर्दर हम इंस्टीट्यूशनल और इंडिविजुअल कैपेसिटी को बढ़ा सकें कि वो अगर कोई रिस्क आता भी है क्लाइमेट चेंज का तो उसे अच्छी तरीके से हैंडल कर सके, सोशियो इकोनॉमिक या एनवायरमेंटल लॉसेस कम से कम हो। अब आइए बात करते हैं एडाप्टेशन फंड की। इस फंड को 2001 में लाया गया उन सभी पार्टीज के लिए जो क्योटो प्रोटोकॉल का हिस्सा थे। मैं आपसे एक सवाल करता हूं जिसका आप जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। क्योटो प्रोटोकॉल किस सन में तैयार किया गया, इसको जरूर से आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसमें जो फाइनेंसिंग की जाती है वो क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म प्रोजेक्ट का भी हिस्सा होती है। एडाप्टेशन फंड को सुपरवाइज और मैनेज करने के लिए एक एडाप्टेशन फंड बोर्ड वर्क करता है जिसमें होते हैं 16 मेंबर्स और 16 अल्टरनेट्स जो इन 16 मेंबर्स की जगह ले सकते हैं, और ये ट्वाइस अ ईयर मतलब साल में 2 बार मीटिंग जरूर करते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल काकू, काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में है। आसाम के बंगई गांव डिस्ट्रिक्ट के जो लोग हैं वो स्टेट गवर्नमेंट का जो एक कदम है जिसके जरिए वो काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट करना चाहते हैं, उसका सख्ती से विरोध कर रहे हैं। इसका वो विरोध क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एक बार काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट को अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट कर दिया गया तो वहां पर और strict rules and regulations implement हो जाएंगे। फिर जो कस्टमरी या ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस वो उस रिजर्व फॉरेस्ट में जाके कर पाते हैं वो भी रुक जाएंगी। वैसे भी रिजर्व फॉरेस्ट अपने आप में बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड एरियाज होते हैं।
उनके जो भी थोड़े बहुत राइट्स बचे हैं वो और भी खत्म हो जाएंगे। रादर वो ये चाहते हैं कि इसे कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व डिक्लेयर कर दिया जाए फॉरेस्ट राइट एक्ट ऑफ 2006 का इस्तेमाल करते हुए, जिससे कि उनके जो कम्युनिटी या ट्रेडिशनल राइट्स हैं वो उस फॉरेस्ट रिजर्व में मेंटेन रह सकें। ये बंगोईगांव डिस्ट्रिक्ट जो आसाम का है वहां पर सिचुएटेड है। इस रिजर्व फॉरेस्ट को 1966 में बनाया गया था और ये गोल्डन लंगूर के घरों के लिए जाना जाता है, मतलब गोल्डन लंगूर यहां पर पाए जाते हैं। क्या डिफरेंस होता है wild life sanctuary, reserve forest और कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व में? पहले बात करते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एक ऐसा एरिया होता है जिसका इस्तेमाल एक्सक्लूसिवली वाइल्ड लाइफ यूज के लिए किया जाता है, animals, reptiles, insect, bird, wild animals के लिए, जिनके खत्म होने का खतरा है, जो रेयर हैं। Wild life protection act of 1972 central state government को एम्पावर करता है कि वो किसी भी एरिया को wild life sanctuary, national park या क्लोज्ड एरिया डिक्लेयर कर सकते हैं। रिजर्व फॉरेस्ट क्या होते हैं? रिजर्व फॉरेस्ट भी कुछ बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड फॉरेस्ट में से एक होते हैं जिन्हें स्टेट गवर्नमेंट कंस्टिट्यूट करती है। ये कोई भी फॉरेस्ट एरिया हो सकता है जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी हो। रिजर्व फॉरेस्ट में लोकल लोग भी पूरी तरीके से प्रोहिबिटेड होते हैं, लेकिन अगर फॉरेस्ट ऑफिसर्स चाहें तो उन्हें अलाउ कर सकते हैं स्पेसिफिक पर्पज से, तो थोड़ी बहुत एंट्री तब भी हो जाती है, लेकिन यहां पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनने के बाद तो दिक्कत और बढ़ जाएगी। कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व, ये सेक्शन टू ए जो है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट का, उसके तहत बनाया जाता है। कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व में ऐसा एरिया इंक्लूड किया जाता है जिसके पास लोकल लोगों का ट्रेडिशनल या कस्टमरी इन्वॉल्वमेंट रहा हो और इसीलिए इस एरिया में उन्हें काफी ज्यादा सहूलियत मिल जाती है। गोल्डन लंगूर, इसे साइंटिफिक नाम के तौर पे ट्रैकाइपिथेकस गी कहा जाता है। गोल्डन लंगूर को आप उनके गोल्डन कलर के फर से पहचान सकते हैं। ये वेस्टर्न असम, इंडिया और सदर्न भूटान में आपको आसानी से मिल जाएंगे। बहुत रिस्ट्रिक्टेड एरिया में है ये, इनकी आपको एक प्रॉपर बाउंड्री दिख जाएगी, जैसे कि नॉर्थ में ये भूटान के फुटहिल्स में, ईस्ट में मानस रिवर, वेस्ट में संकोश और साउथ में ब्रह्मपुत्रा रिवर के बीच वाले एरिया में ही मिलेंगे। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। इंडियन गौर के बारे में है। अभी हाल ही में 6 साल की एक इंडियन गौर की मौत हो गई क्योंकि उन्होंने प्लास्टिक वेस्ट को कंज्यूम कर लिया जिसे इम्प्रॉपर तरीके से डिस्पोज किया गया था ऊटी के नज़दीक में, तमिलनाडु में। कई बार देखिए ऐसा होता है कि हम फूड आइटम्स को प्लास्टिक की पॉलीथीन में लपेट कर या फिर उसमें रख के सड़कों पे फेंक देते हैं। अब जो भी एनिमल्स होते हैं जब वो उन तक पहुंचता है तो वो उस खाने को खाने की कोशिश करते हैं, लेकिन चूंकि वो प्लास्टिक में बहुत बुरी तरीके से लिपटा होता है तो कई बार वो उस खाने के साथ उस प्लास्टिक को भी निगल लेते हैं या खा जाते हैं, जिससे उनकी मौत का खतरा बना रहता है। इस तरीके से इम्प्रॉपरली डिस्पोज्ड मटीरियल या प्लास्टिक कई बार जानवरों की जान ले लेता है। इंडियन गौर का साइंटिफिक नाम है बॉस गौरस। अगर हम इसके फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो बोवाइंस में यानी कि मवेशियों में ये काफ़ी बड़ा होता है। वाइल्ड कैटल्स की प्रजातियों में भी आपको ये सबसे ज़्यादा बड़ा मिलेगा और इनके शोल्डर की हाइट आपको 220 सेंटीमीटर तक दिख जाएगी। गौर्स आपको फॉरेस्टेड हिल्स में मिलते हैं, ग्रासी एरियाज में मिलते हैं, साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में। इन एरियाज में इन्हें अच्छा खाना मिल जाता है, दैट इज़ द रीज़न कि ये वहाँ पे रहना पसंद करते हैं। ये आपको कई सारे देशों में मिल जाएंगे जैसे कि India, China, Thailand, Malaysia, Bangladesh, Bhutan और नेपाल में भी। अगर आप साउथ इंडिया के वेस्टर्न घाट को देखें तो वहाँ पर ये आपको कई सारी जगहों पर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि वायनाड, नागरहोल, मुदुमलाई और बंदीपुर कॉम्प्लेक्स में। गौर गोवा और बिहार का स्टेट एनिमल भी है। आई रिपीट, गौर गोवा और बिहार राज्य का स्टेट एनिमल भी है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है ये vulnerable, wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। लेकिन इनकी संख्या दिन ब दिन घटती जा रही है क्योंकि इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है, जहां पर इनके खाने को चारा मिल जाया करता था। इनके मीट के लिए अक्सर इन्हें जान से मार दिया जाता है। ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट में भी इंसानों के द्वारा इन्हें जान से मारा जाता है और इनका फूड कम हो रहा है। That is also a reason कि उसकी वजह से भी इनकी संख्या गिर रही है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ढोल्स के बारे में है। अभी हाल ही में एक नई स्टडी में ये पाया गया कि एशियाटिक वाइल्ड डॉग्स, जिन्हें आप ढोल भी कहते हैं, ये सेंट्रल एशिया के हाई माउंटेन्स में देखे गए हैं, जबकि लास्ट टाइम ये आज से 30 साल पहले उस रीजन में देखे गए थे। 30 सालों में ये वापस वहां देखे नहीं गए, फिर अभी हाल ही में इनको वहां पे स्पॉट किया गया। ढोल्स, इन्हें एशियाटिक वाइल्ड डॉग के नाम से भी पुकारा जाता है, रेड डॉग भी कहते हैं बिकॉज इनका कलर रेड और ब्राउन होता है। आप इमेज में भी इनका कलर देख सकते हो। इनका साइज आपको जो जर्मन शेफर्ड डॉग्स होते हैं उनके जैसा ही दिखेगा, लेकिन आपको ऐसा लगेगा जैसे कि ये लॉन्ग लेग्ड फॉक्स हो, मतलब एक लोमड़ी जैसा शेप आपको लगेगा। इसका मुख्य कारण इसकी पूंछ होती है। ढोल या कुऑन अल्पाइनस, ये एक वाइल्ड कार्निवोर एनिमल है, मांसाहारी होता है, फैमिली कैनिडाई से बिलोंग करता है और क्लास मैमेलिया से। इतनी डिटेल्स आपको याद ना भी रहें तो समस्या का विषय नहीं है। हिस्टोरिकली ढोल्स को southern Russia, Central Asia, South Asia और साउथ ईस्ट एशिया में पाया जाता था, देखा जाता था, मतलब ये कई सारी जगहों पे पाए जाते थे। हाल की रिसर्चेस में ये देखा गया कि अब इनका रहने का स्थान बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड हो गया है, like south and south east Asia में ही अब ये पाए जा रहे हैं। थोड़ी बहुत पॉपुलेशन इनकी नदर्न मोस्ट चाइना में भी दिख जाती है, मतलब नदर्न मोस्ट पॉपुलेशन जो है वो चाइना में मिल जाती है। भारत में ये आपको तीन क्लस्टर्स में दिखेंगे, वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट में, सेंट्रल इंडियन लैंडस्केप में, तो सेंट्रल इंडिया में और नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में। कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के जो रीजन्स हैं वहाँ पर ढोल की अच्छी खासी संख्या पाई जाती है। ये एपेक्स प्रीडेटर होते हैं फॉरेस्ट इकोसिस्टम में, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं पूरे इकोसिस्टम के लिए। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है ये इंडेंजर्ड, साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 के शेड्यूल 2 में है। इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है, दैट्स वाई इनको थ्रेट है। प्री बेस खत्म हो रहा है, इनको शिकार नहीं मिलता, खाना नहीं मिलता, और लाइव स्टॉक प्रेडेशन की वजह से इनका प्रोसिक्यूशन भी किया जाता है because ये जानवरों के ऊपर हमला करते हैं तो कई बार इंसान इन्हें जान से मार देते हैं। तो कई सारे कारण हैं इनकी संख्या के गिरने का। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बसाई वेटलैंड के बारे में है। गुरुग्राम हरियाणा में ये वेटलैंड है। पिछले सालों में इसका एरिया वन फोर्थ रह गया है, ये खत्म होता चला जा रहा है। हरियाणा के बसाई विलेज में लोकेटेड है, साहिबी रिवर के पास में है जो कि यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरी है और ओरिजिनेट होती है अरावली रेंज में राजस्थान में। इस पूरे रीजन में ये फ्लो करती है। ये बीस हज़ार से ज़्यादा पक्षियों को 280 जो स्पीसीज है माइग्रेटरी बर्ड्स की, उन्हें एक अच्छा एरिया देता है रहने के लिए या फिर उनकी फीडिंग के लिए। ये की बायोडाइवर्सिटी एरिया है आईयूसीएन और wild life institute of India के अकॉर्डिंग। ये इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग। लेकिन अभी तक इसे प्रोटेक्टेड वेटलैंड का दर्जा नहीं दिया गया है और इसका जो एरिया है वो लगातार कम होता जा रहा है because city को एक्सपेंड किया जा रहा है, रोड्स या मॉडर्न इंफ्रा या हाउसिंग क्रिएट किया जा रहा है और इस पूरे एरिया को कैप्चर किया जाता रहा है। हमारा next article Kawal tiger reserve के बारे में है। कंवल टाइगर रिजर्व पहली बार बर्ड वॉक होस्ट करने वाला है बारह तेरह फरवरी को। सबसे पहले तो कंफ्यूज मत होइएगा, बर्ड वॉक में हम चिड़ियों को नहीं चलाएंगे बल्कि इंसान चलेंगे और चिड़िया देखेंगे। आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना राज्य का है, वहां पर कंवल टाइगर रिजर्व आपको मिलेगा। कंवल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है उसे 1965 में स्टैब्लिश किया गया था और 1999 में इसे एक प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर कर दिया गया wild life protection act of 1972 के तहत। यहाँ पर आपको ड्राई डेसिडुअस टीक फॉरेस्ट मिल जाएंगे जहां पर आपको बम्बू भी दिखेंगे। फौना में आपको यहाँ पे टाइगर, लेपर्ड, गौर, चीता, सांभर, नीलगिरी, बार्किंग डियर, चौसिंघा, स्लोथ बियर, ये सब दिखेंगे। रिवर कदम जो कि गोदावरी नदी की एक ट्रिब्यूटरी है वो भी इसी एरिया से होकर फ्लो करती है, जो कि व्हाइट चीक्ड मकाक के बारे में है। साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में ये पाया है कि व्हाइट चीक्ड मकाक को अरुणाचल प्रदेश में देखा गया। ये डिस्कवरी India के मैमल्स के लिस्ट में एक और स्पीसीज को जोड़ देती है। ये भारत में नहीं पाए जाते थे, कम से कम इनके बारे में हमें जानकारी नहीं थी। इन्हें for the first time discover किया गया था 2015 में कुछ चाइनीज साइंटिस्ट के द्वारा साउथ ईस्टर्न तिब्बत में। 2015 में जब ये डिस्कवर किए गए तो तिब्बत में डिस्कवर किए गए और अभी हाल ही में इन्हें अरुणाचल प्रदेश में भी देखा गया है। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक इनका क्या है? ये मकाक आपको भारत में जो मकाक पाए जाते हैं उनसे थोड़ा अलग दिखेगा, क्योंकि इनके चीक्स यानी कि गाल सफेद रंग के होते हैं, इनके जो बाल होते हैं वो थोड़े लंबे होते हैं और घने होते हैं। जो गर्दन का एरिया होता है यहां पर बाल आपको थोड़े लंबे और घने मिलेंगे और पूंछ तुलनात्मक रूप से थोड़ी लंबी होती है। तो ये तो कुछ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक हो गए व्हाइट चीक्ड मकाक के बारे में।
ये लास्ट मैमल है जिसे साउथ ईस्ट एशिया में डिस्कवर किया गया है अभी तक। अरुणाचल मकाक और व्हाइट चीक्ड मकाक, ये दोनों सेम बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में पाए गए हैं ईस्टर्न हिमालय के। इस डिस्कवरी की क्या सिग्निफिकेंस है? इस डिस्कवरी के बाद भारत में मैमल्स की जो संख्या है वो जो पहले चार सौ सैंतीस यानी कि 437 हुआ करती थी, वो बढ़ के 438, 438 हो गई है। दूसरी बात ये कि ये एक फाउंडेशन तैयार करता है कि अब हमें wild life protection act of India में भी बदलाव करना होगा, because ये स्पीसीज उसमें कवर्ड नहीं है, क्योंकि इसके बारे में हमें पता ही नहीं था। भारत में कुछ और भी मकाक की प्रजातियां पाई जाती हैं लंगूर की, जैसे कि अरुणाचल मकाक, असमीज मकाक और रेसस मकाक। ठीक है, हमारा next article Wayanad wild life sanctuary के बारे में है। गर्मियों का मौसम शुरू हो रहा है तो सीजनल माइग्रेशन देखा जा रहा है वाइल्ड एनिमल्स का। जो आसपास की सेंचुरीज जो कर्नाटका और तमिलनाडु में हैं उनसे वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की ओर केरला में आ रहे हैं। तो केरला में है ये वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट है और एलिफेंट रिजर्व नंबर सेवन जो साउथ इंडिया का है उसका भी कंपोनेंट है। देखिए जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है वो बहुत बड़ा है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व ये मैप में जो आपको ये पूरा एरिया दिख रहा है इसका है, ये आपको कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु में फैला हुआ मिलेगा, इनकी बाउंड्री पर है। इसमें कई तरीके के रिजर्व फॉरेस्ट आ जाते हैं या रिजर्व एरिया आ जाते हैं, जैसे कि Nagarhole national park, Bandipur national park, Wayanad Wayanad wild life sanctuary, Mudumalai tiger reserve, Mukurthi national park, Silent Valley national park और कुछ नीलगिरी नेशनल पार्क का जो हिस्सा है वो भी इसमें आता है। तो ये सब कुछ मिलके बनता है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। तो वही बात यहाँ पे कही गई है कि ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का। ये एकमात्र सेंचुरी है केरला की जहां पर हमें फोर हॉर्न एंटीलोप्स देखने को मिल जाते हैं। वर्तमान में Egyptian vultures, Himalayan griffons, cinereous vultures, ये सभी कुछ इस सेंचुरी से रिपोर्ट किए जाते हैं। वल्चर्स की दो स्पीसीज जैसे कि रेड हेडेड और व्हाइट बैक्ड वल्चर्स, ये यहाँ देखने को मिल जाएंगे, जो एक कभी केरला में बहुत कॉमन हुआ करते थे, अब वायनाड वायनाड प्लेटू या जो सेंचुरी का एरिया है उसी में देखने को मिलते हैं। नागरहोल, बंदीपुर, मुदुमलाई, वायनाड फॉरेस्ट कॉम्प्लेक्स जो है ये एक इंपॉर्टेंट टाइगर हैबिटेट भी है कंट्री का। काबिनी रिवर सिस्टम में ये पूरा एरिया आपको मिल जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया के पहले OECM साइट के बारे में है। पहले तो OECM का फुल फॉर्म क्या है? OECM का फुल फॉर्म है other effective area based conservation measures. Site आप आगे एड ऑन कर सकते हो, ब्रीफ में इसे ही OECM साइट कहा जाता है। वर्ल्ड वेटलैंड डे यानी कि 2 फरवरी के दिन अरावली बायोस्फीयर बायोडाइवर्सिटी पार्क को इंडिया के पहले OECM साइट के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया। ये रिकॉग्निशन देता है IUCN यानी कि international union for conservation of nature.
इस टैग का मतलब ये होता है कि वो एरिया जो इन सीटू कंजर्वेशन कर रहा है बायोडाइवर्सिटी का, लेकिन वो कोई प्रोटेक्टेड एरिया नहीं है, जैसे कि वो ना तो नेशनल पार्क है और ना ही सेंचुरी है, लेकिन वहाँ की बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा रिच है, तो उसे आईयूसीएन ओईसीएम का दर्जा दे देता है। ओईसीएम का टैग लाने से कोई लीगल, फाइनेंशियल या मैनेजमेंट इंप्लीकेशंस तो नहीं आते हैं, नॉर्मल एरिया ही वो रहता है, लेकिन ये मान लिया जाता है इंटरनेशनल मैप पे कि ये बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट वाला रीजन है जहाँ पर बायोडाइवर्सिटी रिच है। इसके बारे में एप्लीकेशन की अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क को ओईसीएम का दर्जा दिया जाए, नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी एनबीए ने आईयूसीएन को 2020 में भेजा था और अभी इसे एक्सेप्ट कर लिया गया। अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क की बात करते हैं, ये आपको गुरुग्राम में मिलेगा। सेमी एरिड वेजिटेशन आपको यहाँ पे मिलेगी, जो नेटिव प्लांट्स एरिड रीजन में होते हैं, ट्रीज, श्रब्स और बर्ड्स की कई सारी प्रजातियाँ यहाँ मिल जाएँगी। कभी यहाँ पे कोल माइन हुआ करती थी, मतलब एक काफी पुरानी माइन हुआ करती थी बेसिकली, बाद में सिटी फॉरेस्ट में कन्वर्ट हो गया, सिटीज का भी धीमे धीमे डेवलपमेंट यहाँ पे होने लगा। ठीक है, अरावली जो है ये दिल्ली का ग्रीन लंग कहा जाता है, क्योंकि 7.07% ऑक्सीजन दिल्ली में इसी रीजन से आता है। ये लेपर्ड, फॉक्स, सांभर और जैकाल्स को भी होस्ट करता है, मतलब वो आपको यहाँ मिलते हैं। हमारा next article Kaziranga national park के बारे में है। काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में अभी एक रिसर्च में ये पता चला कि नेट कार्बन एमिटर है। यूजुअली जो बायोडाइवर्सिटी रिच रीजन होते हैं वो कार्बन को सेक्वेस्ट्रेट करते हैं, यानी कि सोखते हैं, मतलब हमारे एटमॉस्फेयर को क्लीन करते हैं, कार्बन को कम करते हैं, ग्रीन हाउस गैस के इफेक्ट को कम करते हैं। लेकिन काजीरंगा नेशनल पार्क ऐसा नहीं करता, ये तो गलत बात है। काजीरंगा नेशनल पार्क की जो सॉइल है उसमें बैक्टीरिया की एक ऐसी पॉपुलेशन पाई जाती है जो ब्रीद करते वक्त कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, जो ट्रीज या अदर जो वहाँ पे बायोडाइवर्सिटी रीजन है जो सोखता है उससे ज्यादा ये रिलीज कर देते हैं। तो मतलब ये नेट एमिटर है, ये सिक्वेस्ट्रेट उतना नहीं करता जितना निकाल देता है। ये गलत चीज है वैसे, मतलब ठीक है, अब एनवायरमेंट ही आप क्या कर सकते हो। स्टेट ऑफ आसाम में है काजीरंगा नेशनल पार्क, 42,000 हेक्टेयर, 43 कह लीजिए ओवरऑल हेक्टेयर में फैला हुआ है। 1974 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया और 2007 में इसे टाइगर रिजर्व भी डिक्लेयर कर दिया गया। 1985 से ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में है। बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग ये इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है। नेशनल हाईवे 37 यहाँ से जाता है, 250 सीजनल वाटर बॉडीज यहाँ पे आपको मिलेंगी। इसके अलावा डिफ्लू रिवर भी यहीं से होके गुजरती है। मतलब इतनी बढ़िया बढ़िया बातें हैं, उसके बाद आप कार्बन एमिट कर रहे हो, ये तो गलत चीज़ है। ये दुनिया का सबसे ज्यादा नंबर्स में वन हॉर्न राइनोज को होस्ट करने वाला रीजन है। पॉबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ऐसी है जहाँ पे वन हॉर्न राइनोज की डेंसिटी बहुत ज्यादा है, नंबर्स नहीं डेंसिटी की बात कर रहे हैं, कम एरिया में ज्यादा राइनोज, और नंबर्स में ये सेकंड पे है। फर्स्ट नंबर सबसे ज्यादा आपको मिलेंगे राइनोज के, वन हॉर्न राइनोज के काजीरंगा नेशनल पार्क में, ठीक है।
इसके अलावा यहाँ पे चार फोर स्पीसीज हैं जिनके कंजर्वेशन की कोशिश की जाती है। दो हज़ार rhinos, elephant, royal big tiger और एशियाटिक वाटर बफेलो, इन्हें बिग फोर स्पीसीज कहा जाता है। यहाँ पे आपको जो प्राइमेट की चौदह स्पीसीज पाई जाती हैं India में, उनमें से नौ आपको यहीं पे मिल जाएंगी। इस मैप में आसाम के सात नेशनल पार्क के नाम बताए गए हैं। दो दो हजार रायमोना, मानस, ओरंग, नामेरी, काजीरंगा, देहिंग पटकई और डिब्रू सैखोवा। तो क्या कोई है जो इन सातों नेशनल पार्क के लिए कोई बढ़िया से न्यूमोनिक बता सकता है कमेंट बॉक्स में, जिससे कि बाकी लोगों को आसाम के इन सातों नेशनल पार्क के नाम याद हो जाएं? अगर आपके पास कुछ ऐसा है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए ताकि बाकी लोगों को इसे याद करने में आसानी हो जाए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कोआला के बारे में है। ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने कोआला को इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया है अपने दो राज्यों में, क्वींसलैंड और न्यू साउथ वेल्स में, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल टेरिटरी में। पैरेलली कोआला एक मार्सुपियल मैमल है, मतलब जो इनका बच्चा होता है वो पूरी तरीके से मैच्योर या इस कंडीशन में पैदा नहीं होता कि खुद से सर्वाइव कर सके, तो जो माँ होती है वो उसे कुछ समय तक अपने थैले में रखती है, एक जो उनके बॉडी पार्ट में होता है, जैसे आपने कंगारू में देखा होगा। ऑस्ट्रेलिया के ये एंडेमिक हैं और वहीं पर पाए जाते हैं। जो ऑस्ट्रेलिया के यूकेलिप्टस के फॉरेस्ट हैं वहीं पर ये रहते हैं। इनके ग्रे फर होते हैं, क्रीम कलर का चेस्ट होता है, स्ट्रॉन्ग और क्लॉड फीट होते हैं, मतलब ट्रीज की ब्रांचेस पर रहने के लिए बिल्कुल परफेक्ट होते हैं और देखने में बहुत ही क्यूट लगते हैं, जैसा कि आप इन्हें इमेज में भी देख सकते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इन्हें वल्नरेबल रखा गया है। इनकी संख्या अब वाइल्ड में यानी कि जंगलों में पाँच लाख से भी कम बची है। इन्हें कई तरीके के थ्रेट्स हैं, जैसे कि क्लाइमेट चेंज, इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है, ह्यूमंस का भी डिस्टर्बेंस रहता है। जो सबसे बड़ी समस्या है वो है बुश फायर, जंगलों की आग। अभी हमने देखा था कि दो हज़ार उन्नीस में जो जंगलों में आग लगी थी उसमें कई सारे कोआला मारे गए थे। कुछ तो सीधे सीधे आग की चपेट में आ गए। ये एक पिक्चर बड़ी वायरल हुई थी जहां पर एक इंसान कोआला को पानी पिला रहा था। तो दो हज़ार उन्नीस बीस में ये जो पूरा बुश फायर लगा था, एक तो डायरेक्टली वो आग की चपेट में आए, दूसरा जो पूरा जंगल का इलाका था वो जल गया, जिसे वो घर कहते थे, तो उनके पास अब फूड नहीं रह गया, बहुत तरीके की दिक्कतें आ गई। फर्दर क्लैमिडिया एक बैक्टीरियल डिसीज है, वो भी कोआला पॉपुलेशन को हर्ट करती है। जो एडल्ट्स हैं उनकी ब्रीडिंग को इनसाइड मतलब अंदर से खत्म करती है, यानी कि इनफर्टिलिटी क्रिएट कर देती है। तो ये तरीके की दिक्कतें हैं जिसकी वजह से कोआला की संख्या गिरती रहती है। Next article world sustainable development summit के बारे में है। इस समिट में अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक इनॉग्रल एड्रेस दिया the energy and resource institute के वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट में सोलह फरवरी को एक वीडियो मैसेज के माध्यम से। मतलब ये जो समिट है इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है टेरी के द्वारा। समिट का नाम है world sustainable development summit, organiser है द एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट। दो हज़ार एक से ही इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है।
कई सारे इश्यूज पे बातचीत होती है, जैसे कि climate change, sustainable production, energy transition, global commons और रिसोर्स सिक्योरिटी। जो थीम रही 2022 की, that was towards a resilient planet, ensuring a sustainable and equitable future. TERI की बात करते हैं, non profit research research institute है, रिसर्च के पर्पज से काम करते हैं, प्रॉफिट कमाना मोटिव नहीं है। 1974 में जब इसे स्टैब्लिश किया गया, नाम तो टेरी ही था, लेकिन टी द के लिए नहीं बल्कि टाटा को रिप्रेजेंट करता था। पूरा नाम था टाटा एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट। 2003 में इसका नाम बदल के द एनर्जी रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट रखा गया। ये रिसर्च वर्क करते हैं सभी फील्ड्स में, जैसे कि एनर्जी, Environment, सस्टेनेबल डेवलपमेंट और ग्लोबल साउथ में जो रीजन है वहां पे क्या रिक्वायर्ड है रिसर्च के फील्ड में। लोकेटेड है न्यू दिल्ली में। टेरी के कई सारे इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि lighting a billion lives, LABL initiative TERI का है, जिसके माध्यम से क्लीन लाइटिंग एक्सेस दी जाती है जो कम्युनिटीज वल्नरेबल हैं, पिरामिड में नीचे आती हैं उनके लिए। दूसरा है ग्रीन ओलंपियाड, ये एक कंपटीशन है, इसे टेरी कंडक्ट करता है ministry of environment, forest and climate change के एसोसिएशन में। इंटरनेशनल Environment एग्जामिनेशन है, हाई स्कूल के और मिडिल स्टूडेंट्स के लिए ऑर्गेनाइज किया जाता है। एक इनिशिएटिव है GRIHA, green rating for integrated habitat assessment. इसके माध्यम से ministry of new and renewable energy और टेरी ने मिलकर इसे डेवलप किया है। रेटिंग सिस्टम है, कौन सी बिल्डिंग कितनी ग्रीन है, मतलब वो कितना कम एनर्जी को कंज्यूम करती है, कार्बन का एमिशन कम करती है, इसी बेसिस पे रेटिंग दी जाती है। हमारा आर्टिकल जो कि army tag for new gecko के बारे में है। हर्पेटोलॉजिस्ट की एक टीम ने, मतलब ऐसे लोग जो रेप्टाइल्स के बारे में स्टडी करते हैं, सरीसृप जगत के बारे में जानकारी इकट्ठा करते हैं, उन्होंने बेंट टोड गेको की एक नई प्रजाति को खोजा है। गेको छिपकली की एक प्रजाति होती है या रेप्टाइल की एक प्रजाति होती है। इसे उमरोई मिलिट्री स्टेशन जो है मेघालय का, वहां पर खोजा गया है। स्टडी को पब्लिश किया गया यूरोपियन जर्नल ऑफ टेक्सोनॉमी में। इसका साइंटिफिक नेम है क्राइटोडेक्टाइलिस एक्सर्सिटस। ये देखिए इंग्लिश नेम है इसका, और जो मतलब इंग्लिश नेम इसका है that is Indian Army's bent toed gecko. Exercitus actually में एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब आर्मी ही होता है। अब इसका नाम ये रखा क्यों गया है? देखिए ये आर्मी के ऑनर में ही इसे नाम दिया गया है, बिकॉज वो मिलिट्री स्टेशन जहां पर इसे पाया गया वो भी इसका आधार है कि इसका नाम आर्मी पे रख दिया गया। जो पेपर है उसमें कुछ और गेको के बारे में भी जानकारी मिली हमें, जैसे कि क्राइटोडेक्टाइलस सियाहेंसिस, ये मिजोरम का सियाहा डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर मिला था, दैट्स वाई इसे ये नाम सियाहेंसिस रख दिया गया था। दूसरा है क्राइटोडेक्टाइलस लुंगिलियंसिस, लॉन्गिलियंसिस, ये एक्चुअली मिजोरम का लुंगलेई टाउन है, वहां पर मिला था, दैट्स वाई इसे लुंगलियंसिस नाम दे दिया गया।
गेको होते क्या हैं? गेको देखिए रेप्टाइल की एक प्रजाति है, छिपकली जैसा जीव होता है। ये अंटार्कटिका को छोड़ के लगभग आपको हर कॉन्टिनेंट में मिल जाएगा, हर जगह बहुत आराम से मिल जाता है। कलरफुल लिजार्ड होते हैं, ये छिपकली ही होते हैं। ये rain forest, desert, cold mountain slopes लगभग हर जगह खुद को मैनेज कर लेते हैं। समय के साथ साथ इन्होंने खुद में काफी परिवर्तन किया है, दैट इज द रीजन कि आसानी से सर्वाइव भी कर लेते हैं और खुद को प्रीडेटर्स से बचा भी लेते हैं। गेको की जो पूंछ होती है उसके बड़े काम होते हैं। ये उनके वेट को बैलेंस करने में मदद करती है। उनको चूंकि उन्हें ब्रांचेस पे चढ़ना होता है तो वहां पे मदद जरूरी होती है। ये फ्यूल टैंक की तरह वर्क करती है। उनकी पूंछ की बात कर रहे हैं क्योंकि वो स्टोर को फैट कर, फैट को स्टोर करती है। स्टोर को कैसे फैट करेंगे, फैट को स्टोर करते हैं, ठीक है। बाकी जो कैमोफ्लॉग, उनकी जो रंग बदलने की एक कैपेबिलिटी होती है, उसमें भी उनकी पूंछ का एक रोल होता है। एक और फायदा होता है कि मान लीजिए किसी प्रीडेटर ने, किसी शिकारी जीव ने इन्हें पीछे से पकड़ा और इनकी पूंछ को दबा लिया, दे हैव कैपेसिटी कि वो अपनी पूंछ को शेड कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं और प्रीडेटर से बच सकते हैं। बाद में वो पूंछ वापस से अपने शेप में आ जाती है। यूजुअली नॉक्टर्नल्स होते हैं, रात में ही शिकार करते हैं, एक्टिव रहते हैं। कुछ गेकोज दिन में भी एक्टिव रहते हैं, तो वो इंसेक्ट, फ्रूट या फ्लावर नेक्टर पे अपना गुजारा करते हैं। गेकोज आवाज भी करते हैं, चिर्पिंग, बार्किंग, क्लिकिंग जैसी आवाजें वो करते हैं जब उन्हें अपनी टेरिटरी को डिफेंड करना हो या फिर अपने मेट को अट्रैक्ट करना हो। Next article extended producers responsibility on plastic packaging के बारे में है, दैट इज ईपीआर। ईपीआर का मतलब होता है कि प्लास्टिक आपने जनरेट किया है तो उसे डिस्पोज करने की या रिसाइकिल करने की जिम्मेदारी भी आप ही की है। ये कंपनीज के लिए है। Union ministry of environment forest and climate change ने नोटिफाई, नोटिफाई किया है गाइडलाइंस को, किसके लिए? ईपीआर के लिए, प्लास्टिक पैकेजिंग के लिए, under plastic waste management rules 2016। EPR एक प्रोड्यूसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी को इंश्योर करता है कि जो प्लास्टिक पैकेजिंग आपने करी है उसकी रिसाइकलिंग की जिम्मेदारी भी आप ही की है। जो India है उसने ईपीआर को फॉर द फर्स्ट टाइम 2011 में लॉन्च किया, plastic waste management and handling rules 2011 के तहत और e waste management and handling rules 2011 के तहत। इसको आधार बनाकर ईपीआर लाया गया, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब आप प्रोड्यूसर हैं, आपकी जिम्मेदारी थोड़ी एक्सटेंड की जा रही है कि आप अपने द्वारा बनाया गया प्लास्टिक को डिस्पोज करिए या फिर रिसाइकिल करिए। फीचर्स क्या है? देखिए प्लास्टिक की तीन कैटेगरी होती है। कैटेगरी वन में आते हैं रिजिड प्लास्टिक, मोटे होते हैं, उन्हें रिसाइकिल करना आसान होता है। कैटेगरी टू में ऐसे प्लास्टिक आते हैं जिनमें जो प्लास्टिक पैकेजिंग होती है वो या तो सिंगल लेयर्ड हो सकती है या मल्टी लेयर्ड हो सकती है, ठीक है। और कैटेगरी थ्री में ऐसे प्लास्टिक आते हैं जो मल्टी लेयर्ड होते हैं लेकिन उनमें एक लेयर प्लास्टिक के अलावा किसी और मटेरियल की होती है। अब इसमें प्रोविजन क्या है? एक तो एकदम मैंडेटरी प्रोविजन है कि जो रिजिड प्लास्टिक पैकेजिंग है उसे रिड्यूस करना होगा और उस प्लास्टिक को रीयूज करने की जिम्मेदारी प्रोड्यूसर की ही होगी। दूसरा कि सभी प्रोड्यूसर्स को खुद को रजिस्टर करना होगा centre and state pollution control board के साथ, ये मैंडेटरी है। फॉर द फर्स्ट टाइम एक बात और है कि ईपीआर के बारे में अभी जो गाइडलाइन आई है इसमें ईपीआर की ट्रेडिंग को अलाउ कर दिया गया। लाइक आपके पास एक टारगेट है कि आपको इतना प्लास्टिक, सपोज करिए कि 100 यूनिट प्लास्टिक रिसाइकिल करना होगा, अगर आपने 90 यूनिट किया तो पनिशमेंट मिलेगी, मतलब कंपनसेशन आपको देना होगा। और सपोज करिए कि आपने 150 यूनिट प्लास्टिक को रिसाइकिल कर लिया तो आपको 50 यूनिट का सर्टिफिकेट मिल जाएगा जो एडिशनल आपने किया है, क्योंकि 100 तो आपकी जिम्मेदारी थी। और इस 50 यूनिट का जो सर्टिफिकेट है आप इसे बेच सकते हो उसको जिसने केवल 50 यूनिट ही किया है, उसे को 100 की नीड थी, तो आपको पैसे देके इस 50 यूनिट को खरीद ले। तो अब ईपीआर की ट्रेडिंग हो सकेगी तो इसका थोड़ा जो स्कोप है वो बढ़ जाएगा। रिसाइकलिंग मैंडेट कर दी गई है प्लास्टिक के लिए, उन्हें एक सर्टिफिकेट सबमिट करना होता है कि भाई हमने जो जिम्मेदारी थी उसको पूरा कर लिया है, इनफैक्ट हमने इतना एक्स्ट्रा भी री-, रिसाइकिल किया है, तो उसके लिए उन्हें सर्टिफिकेट मिल जाता है, they can sell that. EPR obligation को फुलफिल करने के बाद देखिए इसके लिए वेरिफिकेशन और ऑडिट वगैरह किया जाता है एंटरप्राइजेस का, ताकि पता चले कि सब सही चल रहा है। इन्वायरमेंटल कंपनसेशन उन्हें देना होता है, अगर उन्होंने ईपीआर को फुलफिल नहीं किया तो उनके ऊपर कुछ कंपनसेशन लगाया जाएगा। ये पोल्यूटर्स पे प्रिंसिपल के बेसिस पे वर्क करता है, मतलब आप पोल्यूटर हैं, आपने प्लास्टिक को ओरिजिनेट किया तो आपको पे करना होगा अगर आपने इसके लिए समाधान नहीं किया तो। प्रोड्यूसर, इंपोर्टर और ब्रांड ओनर्स के पास कई सारे विकल्प होते हैं, वो कुछ स्कीम्स के माध्यम से प्लास्टिक को रिसाइकिल कर सकते हैं। जैसे एक होता है डिपॉजिट रिफंड स्कीम। सपोज करिए कि आप एक सामान लेने गए हैं जिसमें प्लास्टिक की पैकेजिंग का इस्तेमाल हो रहा है, तो वो आपसे हजार रुपए ज्यादा ले लेंगे और कहेंगे क्या कि आप अपने घर पे अपने सामान को रख के आओ और ये प्लास्टिक पैकेज हमें वापस कर दो, हम आपके एक हजार रुपए रिटर्न कर देंगे। आपको याद है पहले कोका कोला एक ग्लास की बोतल में आया करती थी, मुझे याद है जब वो पांच रुपए की मिलती थी और तब वो हमें बॉटल दस रुपए की मिलती थी। हम दुकान से सपोज करिए कि पच्चीस रुपए की पांच बॉटल हमें मिलनी चाहिए, हम लेकर आएंगे, चूंकि पांच रुपए का वो मिलेगा अगर हम शॉप पे ही खोल के उसे पी लेंगे तो। लेकिन घर पे लाने का वो हमसे पांच रुपए पर बॉटल एक्स्ट्रा लेता था, यानी कि पचास रुपए देकर हम पच्चीस बॉटल लेकर आते थे। घर पे उस कोका कोला के बॉटल से हम लोग पार्टी कर लेते थे। कोका कोला पीने के बाद हम उन पांच बॉटल्स को ले जाकर वापस करते थे दुकान वाले को, देन वो हमें पच्चीस रुपए वापस कर देता था। हम बहुत खुश हो जाते थे कि हमें हमारे पैसे वापस मिल गए। एक्चुअली में यही सिस्टम हो सकता है प्लास्टिक रिफंड करने को लेकर कि आप प्लास्टिक पैकेजिंग के लिए जो कस्टमर है उसको ज्यादा चार्ज करें और उससे बोलें कि आप ये पैकेज मुझे वापस कर देना, मैं आपके पैसे रिटर्न कर दूंगा। बायबैक सिस्टम हो सकता है, आप उस पैकेज को वापस से उनसे खरीद लें, या फिर कोई और मॉडल हो सकता है जिसमें उस प्लास्टिक पैकेजिंग को वापस अवेल करके रिसाइकिल किया जा सके। इंप्लीमेंटेशन के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया गया है। ये डिजिटल बैकबोन की तरह काम करेगा, ये ट्रैक करेगा, मॉनिटर करेगा पूरी ईपीआर ऑब्लिगेशन को और कंप्लायंस बर्डन को रिड्यूस करने की कोशिश करेगा। कंपनीज को खुद को ऑनलाइन इस पे रजिस्टर करना होगा और अपना एनुअल रिटर्न भी फाइल करना होगा कि उनका ईपीआर कितना था, उन्होंने कैसे उसे पूरा किया। यहां पे क्वेश्चन है 2019 के प्रीलिम्स का यूपीएससी का। क्वेश्चन बिल्कुल साफ है, ईपीआर एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी को इंट्रोड्यूस किया गया किसके फीचर के रूप में? आपके सामने चार रूल्स हैं, इसका सही जवाब है e waste management and handling rules of 2011। So C is the correct answer.
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल रीफ बाल बरियर्स के बारे में है। रीफ बाल बरियल्स एक नया ट्रेंड निकल के आ रहा है जहां पर यह काफी ज्यादा पॉपुलर हो रहा है। अब ये जो रीफ बाल बरियल्स हैं ये इंसानों का बरियल होगा, ह्यूमंस का, जिसे घर बना सकेंगे corals. Reef ball burials actually में होता क्या है कि इसमें सपोज करिए कि एक व्यक्ति को क्रीमेट कर दिया गया, उसे जला दिया गया, उसके शरीर की जो बची हुई राख है उसे कई तरीके से अंतिम रूप दिया जा सकता है। कई बार उसे नदियों में या फिर समुद्र में बहा दिया जाता है, कई बार उसे जमीन में दफना दिया जाता है। लेकिन एक तरीका और हो सकता है जहां पर हम उस राख को मिक्स कर देते हैं एक न्यूट्रल परफोरेटेड कंक्रीट डोम के साथ, जिसे रीफ बाल कहा जाता है। रीफ बॉल जो है उसमें बेसिकली उसके पीएच को इस तरीके से न्यूट्रलाइज कर दिया जाता है कि जो मरीन एनिमल्स या प्लांट्स हैं उस पर जगह बना सकें। जो बरियल होता है उसे ओशन बरियल कहा जाता है या सी बरियल कहा जाता है। ये जो कंक्रीट डोम होता है जिसमें उस इंसान की राख को मिलाया जाता है उसे समंदर में रख दिया जाता है। जो रीफ बाल्स होती हैं उन्हें सी बेड के नज़दीक में रखा जाता है जिससे मरीन लाइफ उस पर अट्रैक्ट हो और उसे अपने घर की तरह इस्तेमाल कर सके। जो कॉन्सेप्ट है ओशन बरियल का वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होता जा रहा है because ये इन्वायरमेंटली फ्रेंडली अल्टरनेटिव हो गया है ट्रेडिशनल बरियल या क्रिमेशन का। यद्यपि जलाना तो तब भी इसमें बॉडी को पड़ता है, क्रिमेशन की आवश्यकता पड़ती है जिसमें 400 केजी ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन भी होता है। देखिए जो सी बरियल है इसका इतिहास काफ़ी पुराना है। एंशिएंट इजिप्ट और रोम में इस प्रकार के बरियल प्रचलित हुआ करते थे। साउथ पैसिफिक में हमने देखा कि एक व्यक्ति के शरीर को एक छोटी सी नाव पे रख दिया जाता था, उसके बाद उसे समंदर में ढकेल दिया जाता था। और समंदर में किसी व्यक्ति की राख को बिखेर देना ये तो एशिया में बहुत ही पॉपुलर प्रैक्टिस है। आपने वाइकिंग मूवीज देखी हो या फिर वेब सीरीज देखी हो तो वहां पे आपने देखा होगा कि जो वाइकिंग हीरोज हुआ करते थे उन्हें एक बोट पे रख दिया जाता था, उन्हें उनके मरने के बाद फिर उस बोट में आग लगा के उसे बहा दिया जाता था। तो इस प्रकार के प्रैक्टिसेस तो काफी लंबे समय से प्रचलन में रही हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जलधारा स्किटरिंग फ्रॉग के बारे में है। स्किटरिंग का मतलब होता है पानी को छपछपाना। आप कहीं नदी में या फिर वाटरफॉल वगैरह में नहाने के लिए जाते हैं तो आप पानी को छपछपाते हैं या खेलते हैं। ये मेढक भी वैसा ही करता है। दैट इज द रीजन इसे जलधारा स्किटरिंग फ्रॉग कहा जाता है। अभी हाल ही में इसकी एक नई प्रजाति को खोजा गया है वेस्टर्न कोस्टल प्लेन जो India का है वहां की fresh body, fresh water bodies में। ये फ्रेश वाटर फ्रॉग है, साफ पानी में रहना पसंद करता है। हमें ये अभी मिला है। देखिए सबसे पहले हमने इसे देखा था एर्नाकुलम में जो थट्टीकट बर्ड सेंचुरी है वहां पे। उसके बाद जो एर्नाकुलम है वो केरला में है, ठीक है। और केरला के बाद गुजरात के कोस्टल रीजन में भी इसे कई दफा देखा गया। अब यहां पर देखिए जो फ्रॉग है ये कॉमन स्किटरिंग, स्किटरिंग जो फ्रॉग है उसके जैसा ही देखने में लगता है, जो कि डेक्कन प्लेटू या फिर ईस्टर्न कोस्टल प्लेन पे देखे जाते हैं। इस स्पीसीज को फॉर द फर्स्ट टाइम 220 साल पहले खोजा गया था। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? ये जो फ्रॉग्स होते हैं ये एक लिंक की तरह वर्क करते हैं। वो जीव जो पानी में रहते हैं और वो जीव जो जमीन पे रहते हैं उनके बीच में, क्योंकि ये एम्फीबियंस यानी कि उभयचर होते हैं। ये जो फ्रॉग की स्पीसीज है ये फ्रेश वाटर में रहना पसंद करती है, इसीलिए अगर पॉल्यूशन फैले साफ पानी में तो सबसे पहला प्रभाव इन्हीं के ऊपर पड़ता है। ये पहली स्पीसीज नहीं है इस रीजन में जिसे खोजा गया है। 2021 की शुरुआत में केरला पॉन्ड फ्रॉग को भी केरला में खोजा गया था, तो मतलब वहां खोजी जाने वाली ये दूसरी स्पीसीज है। हमारा next article Simlipal biosphere reserve के बारे में है। फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन और सेल्फ हेल्प ग्रुप कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को वहां पे अवेयर किया जाए ताकि फॉरेस्ट रिजर्व में या जो बायोस्फीयर रिजर्व है वहां पर फॉरेस्ट फायर की प्रॉब्लम को हम मैनेज कर सकें। बात करते हैं इस बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। यह आपको उड़ीसा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा। ईस्टर्न घाट के ईस्टर्न एंड पे आपको मिल जाएगा। इसका नाम सिमलीपाल रखा गया है बिकॉज यहाँ पे हमें सिमुल के पेड़ मिलते हैं। सिमुल रेड सिल्क कॉटन ट्री होते हैं जो इस एरिया में बहुतायत में पाए जाते हैं। ये मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व का भी पार्ट है। मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व में आपको कुछ और भी रिजर्व एरियाज मिलते हैं, जैसे कि Simlipal tiger reserve, Hadgarh wildlife sanctuary और कुलडीहा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहां पर हमें काफी अच्छी डाइवर्सिटी मिलती है। 94 स्पीसीज ऑर्चिड की, 3000 प्लांट्स की। साल एक बहुत ही डोमिनेंट पेड़ है जो आपको इस सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व में मिल जाएगा। फौना में हमें बंगाल टाइगर, एशियन एलिफेंट, गौर और चौसिंघा मिल जाते हैं। जोरांडा और बारही पानी फॉल्स काफी ब्यूटीफुल फॉल्स हैं जो कि यहीं पर सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व में है। इस बायोस्फीयर रिजर्व को 1994 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया था और 2009 में यूनेस्को ने world network of biosphere reserve में भी इसे जगह दे दी। तो कुल मिलाकर सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व एक यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व भी है।
आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में, यानी मगरमच्छ के बारे में। तो सॉल्ट वाटर मगरमच्छ जो मिलता था वियतनाम और चाइना में, वो वहाँ एक्सटिंक्ट हो चुका है क्योंकि ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से। तो दो जो तेईस स्पीसीज हैं लिविंग क्रोकोडाइल की, उनका लार्जेस्ट स्पीसीज है ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। इंडिया में भी मिलता है ये। और इसकी खास बात ये होती है कि इसको सॉल्टी कहते हैं, एस्चुरीज में भी मिलता है। अब सॉल्टी या जो सॉल्ट क्रोकोडाइल्स होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं और अभी वर्तमान में काफ़ी मात्रा में बाकी देशों में पाए जाते हैं। वियतनाम, चाइना में, में ऑब्वियसली एक्सटिंक्ट हो गए हैं, पर बांग्लादेश से लेके Malaysia, India, Indonesia, Philippines, Papua New Guinea, Australia, Solomon Islands, इन सभी एरियाज पे इनका हैबिटेट है, तो बड़ा हैबिटेट है और स्टिल इनका जो है आईयूसीएन रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न है। इंपॉर्टेंट इसलिए है, आप मुझे बताइए जो घड़ियाल है जो इनसे मिलते जुलते होते हैं, घड़ियाल का आईयूसीएन स्टेटस क्या है? घड़ियाल इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड और इंडिया ने एक प्रोजेक्ट चलाया था घड़ियाल को बचाने के लिए कि घड़ियाल की जनसंख्या इंडिया में 99% तक गिर, गिर गई थी। तो इस तरह की कंफ्यूजन ना रहे कि अगर सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल पूछा जा रहा है तो वो लीस्ट कंसर्न है, जबकि घड़ियाल जो है मिलता जुलता पर वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और रेड लिस्ट में आता है। प्रोटेक्शन घड़ियाल और क्रोकोडाइल को दोनों को मिली हुई है शेड्यूल 1 के अंतर्गत कंप्लीट प्रोटेक्शन। India में नेटिव भी है, India में मगर क्रोकोडाइल मिलते हैं, घड़ियाल मिलते हैं, तो ये बातें हो गई। India में किस लोकेशन पे मिलते हैं ये? तो सुंदरबन, भितरकनिका नेशनल पार्क और अंडमान निकोबार आइलैंड्स पे हमें सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स देखने को मिलते हैं। ये फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल्स भी होते हैं कुछ यार, कि हम यहाँ स्पेसिफिकली सॉल्ट वाटर की बात कर रहे हैं, इसलिए आपको नदियों में भी कभी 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 क्रोकोडाइल दिखते थे कई इलाकों में, तो वो ये अलग है, ये लीस्ट कंसर्न में है, ठीक है। इनका लॉस क्यों हो रहा है? हैबिटेट लॉस, क्योंकि फिशिंग एक्टिविटीज़ और मेडिसिनल पर्पजेज के लिए इनका शिकार किया जाता है, इनके चमड़े के लिए इनका शिकार किया जाता है। और एक तो इनके प्रति लोगों में दुर्भावना होती है कि इंसानों को खा जाता है, पर ऐसा नहीं, इंसानों को ऐसे ही नहीं खा जाते हो। पर ये बेसिक कहानी है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल की। तो हमने अभी तक सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में जाना। आगे बात आती है सस्टेनेबल सिटीज़ India प्रोग्राम की। सस्टेनेबल सिटीज़ India प्रोग्राम असल में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि भाई किसने लॉन्च करा है, कौन काम कर रहा है इसके ऊपर। तो एक एमओयू साइन हुआ है दो ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में, एक world economic forum, important body है, न्यूज़ में रहती है, क्वेश्चन आते हैं, और दूसरा India की एक थिंक टैंक है, urban affairs, national institute for urban affairs, NIUA, national institute of urban affairs असल में दिल्ली बेस्ड एक थिंक टैंक है, हैबिटेट सेंटर में इनका ऑफिस है। तो इनका काम बेसिकली ये है कि देखते हैं कहाँ से जो अर्बन सिस्टम है उनमें क्या Governance या स्ट्रक्चरल चेंजेस किए जा सकते हैं, उसके ऊपर ये थिंक टैंक काम करता है। इन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ एग्रीमेंट किया है, एमओयू साइन किया है, ताकि कैसे बेहतर तरीके से सस्टेनेबल सिटीज़ डेवलप की जाए जिनमें कि डीकार्बोनाइजेशन पे फोकस किया जा सके, ज़्यादा क्लीन और सस्टेनेबल सिटीज़ बनाई जा सके। इसके लिए कोशिश करेंगे कि इमिशन कैसे घटाया जाए, ग्रीन चीज़ें कैसे अडॉप्ट की जाएँ और इलेक्ट्रिसिटी को कैसे और ज़्यादा रिजिलियंट सिस्टम बनाया जाए इलेक्ट्रिसिटी का, ताकि ट्रांसमिशन लॉस ना हो, ताकि वो बेहतर तरीके से काम करे, ताकि और ज़्यादा डीकार्बोनाइज हो जाए इंडियन सिटीज़। डीकार्बोनाइज कैसे होंगी, इसके लिए दो चीज़ें करने वाले हैं, एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सिटी स्प्रिंट प्रोसेस और दूसरा टूल बॉक्स ऑफ सॉल्यूशंस। पहली देखते हैं what is city sprint process. City sprint process असल में मल्टी सेक्टोरल प्रोसेस है, जहां अलग-अलग एरिया से लोगों को बुलाया जाएगा, बिजनेसेस हों, गवर्नमेंट हो, सिविल Society लीडर्स हों, उनको बताया जाएगा कि भाई कैसे हम क्लीन इलेक्ट्रिफिकेशन कर सकते हैं, कैसे जो इलेक्ट्रिक्स, इलेक्ट्रिकल प्रोसेस है उसमें जो लॉसेस हो रहे हैं उसको हम घटा सकते हैं। Again I am repeating, city sprint process कौन लॉन्च कर रहा है? ये लॉन्च कर रहा है world economic forum with national institute for urban affairs, ठीक है, इनके बीच में एमओयू साइन हुआ है। तो ये असल में जो प्रोसेस है वो है किसका, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, जिसके थ्रू आप अलग-अलग सेक्टर स्टेक होल्डर्स वर्कशॉप करेंगे, लोगों को बताएंगे कैसे आप जाके बेहतर तरीके से क्लीन इलेक्ट्रिफिकेशन कर सकते हैं, बेहतर सर्कुलेशन कर सकते हैं। दूसरा है टूल बॉक्स ऑफ सॉल्यूशन।
इसके तहत जो स्प्रिंट प्रोसेस की बात हमने की, हम कैसे इलेक्ट्रिफिकेशन को और ज़्यादा बेहतर बनाएंगे, उसके लिए जो टूल्स चाहिए होंगे उसमें लगभग दुनिया भर के 200 एग्जाम्पल, कैसे किसी ने क्लीन इलेक्ट्रिफिकेशन किया। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कभी दिल्ली में चांदनी चौक या उस इलाके पे गए होंगे, कहीं भी आप किसी भी India के शहर में जाए तो जो इलेक्ट्रिक तारें बिछी होती हैं, जो झुरमुट लगे होते हैं, उसमें बहुत सारा एक तो चोरी होती थी और काफ़ी ट्रांसमिशन लॉस होता था। उसको बेहतर तरीके से कैसे सप्लाई किया जाए, उससे लॉसेस घटेंगे, और कैसे हम चाहे पैनल्स लगाएं या जो भी करें जिससे हम और ज़्यादा एनर्जी सिस्टम को ग्रीन कर पाएँ। ऐसे कुछ अगर चीज़ें अडॉप्ट कर सकते हैं कहीं से, तो वो सारे बातें इसमें एडिट होती हैं, टूल बॉक्स फॉर सॉल्यूशंस। और ये 110 सिटीज़ को लेके इन्होंने एक डेटाबेस बनाया हुआ है। ये दो चीज़ें का यूज़ करते हैं ये सस्टेनेबल सिटी बनाने के लिए। तो ये सस्टेनेबल सिटी India प्रोग्राम है जिसमें रेलेवेंट पॉलिसी बिजनेस मॉडल्स को देखा जाएगा जिससे एमिशन घटे और बेहतर एयर क्वालिटी और जॉब क्रिएशन हो, और फिर उनको टूल बॉक्स ऑफ सॉल्यूशन में डाला जाता है, दुनिया भर को दिखाया जाता है। तो जैसे दिल्ली या अहमदाबाद या मुंबई, यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो इस लायक है कि उनको भी इस सॉल्यूशन टूल बॉक्स में डाला जाए तो उनको भी ऐड किया जाएगा ताकि बाकी दुनिया में कोई और देश चाहे तो उनको रेप्लिकेट कर पाए। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एक और जो कंसर्न है वो है net zero carbon cities mission, जिसके तहत ये ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाहते हैं जिसमें पूरी तरह से क्लीन इलेक्ट्रिसिटी हो और उसकी सर्कुलेशन हो, ताकि शहरों में जितना कम कार्बन उत्सर्जन हो उतना कम हो। अब national institute for of urban affairs क्या है, ये हमने डिस्कस कर ही लिया, 1976 में बनाया गया था। एक थिंक टैंक है जो कि अर्बन प्लानिंग और डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करता है। India की ऑर्गेनाइजेशन है ये, एक थिंक टैंक है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, याद रखिए।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चीता के बारे में है। हमने इसके पहले एक आर्टिकल डिस्कस किया था जिसमें चर्चा की गई थी कि India में चीता एक्सटिंक्ट हो चुके हैं और इनके री इंट्रोडक्शन पर काम चल रहा है। और इसके लिए अभी हाल ही में एक टीम जो कि मध्य प्रदेश की थी, वहां के जो वाइल्ड लाइफ ऑफिशियल्स थे वो Indian forest department, wild life institute of India से बिलोंग करते थे, उन्होंने नामीबिया को विजिट किया जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है, कि वहां से क्या चीता को भारत में री इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। उन्हें ऐसा लगता है कि किया जा सकता है, वो सेटिस्फाइड है सिचुएशंस को लेकर। हालांकि इस संबंध में एमओयू का साइन किया जाना अभी बाकी है। अगर ये री इंट्रोडक्शन सक्सेसफुल होता है तो ये दुनिया का पहला इंटरकॉन्टिनेंटल री इंट्रोडक्शन प्लान होगा चीता के लिए। कूनो पालपुर नेशनल पार्क को चूज किया गया है मध्य प्रदेश में, जहां पर फॉर द फर्स्ट टाइम इस चीता को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। ऑल दो प्लान चल रहा है कि वैसे देखिए चीता री इंट्रोडक्शन पे तो बहुत लंबे समय से काम चल रहा है, तब से जब से भारत में एक्सटिंक्ट हुए हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने 2020 में क्लैरिफाई कर दिया कि हाँ री इंट्रोडक्शन में चैलेंजेस नहीं है। इसका साइंटिफिक नाम है एसिनोनिक्स जुबेटस। इसे चीता या हंटिंग लेपर्ड के नाम से भी पुकारा जाता है। फॉरेस्ट, फास्टेस्ट लैंड एनिमल है ये, जमीन पर दौड़ने वाला सबसे तेज एनिमल है। 30 मीटर पर सेकंड की इसकी स्पीड होती है। ये 100 से ज्यादा किलोमीटर पर आवर की speed within few second attain कर लेता है। बहुत लंबी लंबी छलांगे लगाता है। चीता ड्राई लैंड इकोसिस्टम में रहना पसंद करता है, ग्रास लैंड, स्क्रब लैंड या ओपन फॉरेस्ट। देखिए चीता तेज दौड़ने वाला जीव है, वो कभी भी घने जंगलों में नहीं रहेगा। अगर घने जंगलों में रहेगा तो वो दौड़ेगा कैसे? किसी न किसी पेड़ से टकराकर अपना मुंह फोड़ लेगा। खैर अभी तो वो India में है ही नहीं, काश वो होते और दौड़ पाते। खैर री इंट्रोडक्शन हो रहा है, उम्मीद करते हैं कि हम कुछ समय के बाद चीता को देख पाएंगे India में। ये वल्नरेबल है आईयूसीएन के रेड लिस्ट में ओवरऑल पूरी दुनिया में, और India में तो खत्म है। 1952 में ही ये एक्सटिंक्ट हो गए थे। इनके एक्सटिंक्शन का कारण सिंपली था, इनकी खाल के लिए इनको मारा जाता था और रजवाड़े इनको अपने शौक के लिए मारते थे। ये एकमात्र लार्ज मैमल है जो कि India से एक्सटिंक्ट डिक्लेयर किया गया। इसके पीछे एक्सटिंक्ट होने का एक सबसे बड़ा रीजन एंथ्रोपोजेनिक जो रीजंस हैं वो हैं, जिसमें इन्हें बहुत मैसिव स्केल पे हंट करके खत्म कर दिया गया।
आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की, जो डील करता है Indian Environment सर्विसेज से। देखिए 2014 में एक हाई लेवल कमेटी बनाई जाती है जिसको हेड करते हैं cabinet secretary T S Subramanian. अब यहाँ पर इस कमेटी को जिम्मेवारी ये दी गई थी कि भारत में किस तरह से इन्वायरमेंटल लॉ वर्क कर रहे हैं, आप इसका संज्ञान लीजिए। आप हमें ये बताइए कि करंट कंटेक्स्ट में हमें और क्या करने की जरूरत है जिससे India में इन्वायरमेंटल लॉ अच्छे से इंप्लीमेंट हो सके। अब इस कमेटी की आउटकम में हमें ये पता लगता है कि भारत में जो इन्वायरमेंटल पॉलिसी है या लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क है वो तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्ट्रांग है, बट प्रॉब्लम ये है कि जो इम्प्लीमेंटेशन है इन लॉज की वो कहीं ना कहीं बहुत फटे हाल है। मतलब एक तरह से हम उन पॉलिसी को ढंग से इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे और इसी वजह से ज़्यादातर जो आपके इन्वायरमेंट से रिलेटेड इनिशिएटिव हैं वो एपेक्स कोर्ट या कोर्ट्स के द्वारा लिए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट द्वारा जो निर्देश दिए जाते हैं या एनजीटी द्वारा जो निर्देश दिए जाते हैं उसके थ्रू वो इंप्लीमेंट हो रहे हैं। यहाँ पर एक बात कही गई थी कि हमें ज़रूरत है एक ऑल India सर्विसेज की जो डील करती हो सिर्फ और सिर्फ इन्वायरमेंट से। अब इस सर्विसेज से रिलेटेड बाकी डिटेल के लिए या क्वालिफिकेशन के लिए इन्होंने ये कहा था कि भैया जो मिनिस्ट्री ऑफ Environment डिसाइड करे, department of personnel in training जो यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट करता है, ये सभी मिल बैठ के इस बारे में विचार करें और ये डिसाइड करें कि किस तरह से इस सर्विसेज का हम गठन कर सकते हैं। उसके अलावा एक इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क बनाने की बात की गई थी इस कमेटी द्वारा जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो आपका फ्रेमवर्क्स हैं उनको इम्प्लीमेंट कर सके। अब अगर हाल फिलहाल की बात की जाए तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ Environment के अंडर जो सेक्रेटरी वगैरह लगते हैं या जो भी आपके उच्च अधिकारी लगते हैं वो आईएएस होते हैं। यहाँ पे हमें ज़रूरत है एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी की, एक स्पेशलाइज्ड टीम की जो इस तरह के मैटर से डील करे। अभी हाल फिलहाल में ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से ये कमेटी आपकी न्यूज़ में रही है, तो सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल फाइल की गई है जिसमें ये एलिगेशन लगाई गई है कि जो इन्वायरमेंट और फॉरेस्ट की डिग्रेडेशन हो रही है, डिस्ट्रक्शन हो रही है, ये महज और महज एग्जीक्यूटिव की वजह से हो रही है, क्योंकि ये एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन में नाकामयाब रहे हैं और जितने भी आपके एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन से रिलेटेड कोई इनिशिएटिव आए भी हैं तो वो जुडिशियल इंटरवेंशन के कारण आए हैं। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर से पूछा है कि भैया आप एक डेडिकेटेड इंडियन एनवायरनमेंट सर्विसेज को बना रहे हैं, जो कि कहा गया था cabinet secretary T S R Subramanian की कमेटी ने, तो इस बारे में संज्ञान लेने की कोशिश की है सुप्रीम कोर्ट ने। तो ये आर्टिकल हमारा इस चीज से डील करता था।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.